हेलो डियर सब्सक्राइबर्स, मैं हूं आपकी दोस्त और स्वागत है आपका बेस्ट केयर आफ वेमेंस में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि कौन से ऐसे काम होते हैं जब आप गर्भधारण करना चाह रही हैं, आपके इम्प्लांटेशन का टाइम नज़दीक आ रहा है और आप ऐसी गलतियां कर जाते हैं जाने अनजाने कि आपका implantation fail हो जाता है। आज के इस वीडियो में हम आपको ऐसे ही पांच बातें बताने जा रहे हैं जिसे कि आपको नहीं करनी है ऐसे टाइम पे जब आपका पीरियड्स आने वाला है और आपके पीरियड्स आने में सिर्फ दस दिन का समय रह गया है। क्योंकि ये जो आखिरी का दस दिन का समय होता है महिला के पीरियड्स आने से पहले, यही खास वो समय होता है जब इम्प्लांटेशन फेज चल रहा होता है। अगर आपका सक्सेसफुल गर्भधारण हुआ है, अगर आपने सही समय पे रिलेशन बनाया है, अगर एग और स्पर्म का मीट हुआ है, तो इन दस दिनों में ही आपका इम्प्लांटेशन होगा। बट अगर इन दस दिनों में आपने गलतियां की तो वो इम्प्लांटेशन फेल भी हो सकता है। तो जानकारी होना बेहद ज़रूरी है। अगर जानकारी होगी तो आप वो सावधानियां रख पाएंगी। तो वीडियो में हमारे साथ बने रहिएगा। मैं नहीं चाहती कि किसी के साथ भी ऐसी किसी भी तरह की दुर्घटना हो। हमारे चैनल हेल्प करता है महिलाओं की ताकि वो प्रेग्नेंट हो सकें आसानी से और उनको किसी तरह की भी कोई भी समस्या हो तो वो उनकी समस्याएं हम दूर कर सकें। तो चलिए वीडियो इतना स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक ज़रूर करें और बेस्ट केयर आफ वीमेंस को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि यहाँ पर महिलाओं से संबंधित सभी समस्याओं के बारे में बात की जाती है। पहली बात कि अगर आपका इम्प्लांटेशन फेज चल रहा है, वो महीने के आखिरी के दस दिन जब आपके पीरियड्स आने वाले हैं, इस बात को आप नोट करके रखिएगा कि आखिरी के जो दस दिन होते हैं आपके पीरियड आने के पहले, यही इम्प्लांटेशन का टाइम होता है। इस दौरान ही आपको ये पांच गलतियां बिल्कुल भूल कर भी नहीं करनी है। पहली गलती, इस दौरान पे रिलेशन मत बनाइए, सेक्स मत करिए, क्योंकि क्या होता है कि अगर इस दौरान आप रिलेशन बनाते हैं तो जो भ्रूण है जो कि जा कर के यूट्रस की लाइनिंग से चिपक रहा है, आपको नहीं पता चल रहा, लेकिन एक प्रोसेस है जो आपके अंदर चलना शुरू हो गया है, स्टार्ट होना शुरू हो गया। जब एग और स्पर्म की मीट होती है, एग फर्टिलाइज होता है, उसमें दो से चार, चार से आठ, आठ से सोलह डिवीज़न होते हैं, सोलह से बत्तीस, ऐसे करके बहुत सारी सेल्स बनती चली जाती हैं और वो आखिरी में जा कर के जायगोट और फिर जायगोट से एम्ब्रियो का रूप ले लेती है। भ्रूण का रूप लेने के बाद वो जा कर के यूट्र फैलोपियन ट्यूब से जा कर के यूट्रस की जो चारों तरफ एक एंडोमेट्रियम की लाइनिंग होती है उसमें जा कर के वो चिपक जाती है और अपने आप को वहाँ पे धंसाने की कोशिश करती है। अब अगर इस तरह इस समय पे अगर आप रिलेशन बनाते हैं तो बाहरी फोर्स जो है वो उस यूट्रस पे पड़ता है। अब वो भ्रूण अपने आप को वहाँ पे चिपकाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन बाहर से फोर्स आ रहा है बार बार, जो कि उसको वहाँ से डिटैच भी कर सकता है। इसलिए शुरुआती प्रेगनेंसी के जो तीन महीने होते हैं, डॉक्टर भी मना करते हैं कि ऐसे टाइम में रिलेशन नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि ये गर्भावस्था के शुरुआती महीने होते हैं, बच्चा अपने आप को वहाँ पे एडजस्ट करने की कोशिश कर रहा होता है, तो उस दौरान ये गलती कभी भी मत करें, रिलेशन मत बनाइए। दूसरी बात है, आपका ये जो खास फेज़ चल रहा है दस दिन का, इस टाइम पे कोशिश करिए कि ट्रैवल मत करिए। ट्रैवल मतलब कि कोई लंबी दूरी तय मत करिए, ढाई सौ, तीन सौ, पाँच सौ किलोमीटर की अगर आप दूरी कर रहे हैं, अगर आप ट्रेन से जर्नी कर रहे हैं, बस से जर्नी कर रहे हैं, तो कोशिश करिए कि आपकी पहले तो कोशिश करिए कि जर्नी करनी ना पड़े। अगर आपको कोई मजबूरन जर्नी करनी पड़ रही है तो फिर अपनी सेफ्टी का ख्याल रखिए। बस से जर्नी करने में बहुत सारी दिक्कतें होती हैं, धक्के लगते हैं, जर्क होते हैं रोड पे, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा धक्का लगता है। इस, इसकी वजह से कई बार इम्प्लांटेशन फेल हो जाता है और ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है। तो जो भी आप ट्रांसपोर्ट चूज़ करिए, ट्रेन की जर्नी सेफ़ होती है या फिर आप फोर व्हीलर से यूज़ कर, फोर व्हीलर यूज़ कर सकते हैं, आप एरोप्लेन यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बस की जर्नी जो है वो ठीक नहीं होती है शुरुआती टाइम में। अब नेक्स्ट जो टिप होती है कि जो अब अगर अगर आपका इम्प्लांटेशन ये फेज़ चल रहा है, लास्ट के जो दस दिन हैं, इसमें कभी भी कोई भी भारी सामान मत उठाइए। भारी सामान उठाने से क्या होता है कि ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है, इम्प्लांटेशन फेल हो जाता है। दो किलो, चार किलो, पाँच किलो तक का वज़न आप उठा सकते हैं, लेकिन आप कोई भी सामान, भारी सामान है जो आपकी क्षमता से ज़्यादा का है, उसे आप इधर से उठा के उधर रख रहे हैं या फिर आप उसको खिसका रहे हैं, बहुत ज़्यादा उसमें आपको दम लगाना पड़ रहा है, ज़ोर लगाना पड़ रहा है, तो ऐसे काम बिल्कुल मत करिए। अगर ऐसे काम आप करेंगे तो उस टाइम पे आपका इम्प्लांटेशन फेल होने की संभावना होती है। इसलिए गर्भवती महिलाओं को भी गर्भावस्था के दौरान बहुत भारी वजन वाली चीज़ें उठाने के लिए मना किया जाता है। तो अगर आपने भी प्रेगनेंसी के लिए ट्राई किया तो आपको भी अपने आप को गर्भवती मान करके ही उस तरह की सारी सावधानियाँ रखनी पड़ेंगी। चौथी जो टिप है कि कुछ ऐसे फूड एंड फ्रूट्स आइटम्स होते हैं, ये आपको भी पता होगा, लेकिन अगर आपको नहीं पता है तो मैं उसका लिंक भी कमेंट बॉक्स में दे दूँगी। कुछ ऐसे फ्रूट्स एंड फूड आइटम होते हैं जो कि गर्भावस्था के दौरान नहीं खाने चाहिए। वो फूड एंड फ्रूट आइटम आपको इम्प्लांटेशन फेज़ के टाइम भी नहीं खाना है, क्योंकि ये दोनों कंडीशन, चाहे इम्प्लांटेशन फेज़ हो चाहे प्रेगनेंसी हो, दोनों कंडीशन सेम सेम होती है। इसमें आपको ब्लीडिंग से या किसी तरह की स्पॉटिंग से बचना है। जैसे कि पपीता है, पाइनएप्पल है, या फिर रॉ मीट है, रॉ एग है, अनपॉस्चराइज्ड मिल्क है, ऐसी कई चीज़ें हैं। कुछ सब्जियां हैं जो जिन्हें खाने से जो है यूट्रस में कॉन्ट्रैक्शन पैदा हो जाता है, जिसकी वजह से ब्लीडिंग होती है, पेट दर्द शुरू हो जाता है, पीरियड जैसा दर्द आने लगता है, स्पॉटिंग आने लगती है। तो आपको ऐसे फूड एंड फ्रूट्स आइटम से बचना है, आपको इन्हें बिल्कुल भी कम्प्लीटली आउट कर देना है आपकी डाइट से। इसे आप अपने पीरियड के दस दिन पहले से ही बिल्कुल आउट कर दीजिए। ध्यान रखिए कि ये चीज़ें आपकी डाइट में नहीं होनी चाहिए। कच्चा दूध कभी भी ना पिए, चाहे आपका इम्प्लांटेशन फेज़ हो चाहे प्रेगनेंसी हो, क्योंकि उसमें बैक्टीरिया की मात्रा ज़्यादा होती है।
अगली जो पांचवी टिप है, पांचवी टिप में आपको ये करना है कि आपको अपने इम्प्लांटेशन फेज़ के दौरान कभी भी स्ट्रेस नहीं लेना है। स्ट्रेस का जो हार्मोन होता है, ये जो प्रेगनेंसी के हार्मोन्स होते हैं ना, उन्हें सप्रेस कर देता है, दबा देता है, रोक देता है, बढ़ने नहीं देता है। तो इस वजह से कई बार ऐसा सर्वे में भी बताया गया है कि जो महिलाएँ बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेती हैं, चाहे वो अपनी प्रेगनेंसी टाइम जब उन वो प्रेगनेंसी प्लान कर रही हैं, अगर वो उस टाइम पे ले रही हैं तो वो प्रेग्नेंट नहीं हो पाती। अगर वो प्रेग्नेंट हैं और उस टाइम पे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस ले रही हैं, रो रही हैं, निगेटिविटी बहुत ज़्यादा उनको दिमाग में भर गई, उनके आसपास का माहौल अच्छा नहीं है, तो ऐसे कंडीशन में भी उनकी या तो प्री मेच्योर डिलीवरी हो जाती है या तो फिर उनके मिसकैरेज हो जाते हैं। तो खुश रहिए, अपने आप को व्यस्त रखिए अच्छी चीज़ों में, पॉजिटिव चीज़ों में, जो आपको अच्छा लगता हो करना वो करिए आप, लेकिन स्ट्रेस मत लीजिए, अपने आप को निगेटिविटी से बेहद दूर रखिए। क्योंकि अगर आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेंगे, स्ट्रेस अगर आपने प्रेगनेंसी का भी लिया है कि मैं प्रेग्नेंट हो पाऊँगी या नहीं, सारा दिन आप सिर्फ यही स्ट्रेस के साथ चल रहे हैं, तो भी ये एक स्ट्रेस ही है, ये भी अच्छा नहीं है आपके लिए। तो खुश रहिए, आप जितना ज़्यादा खुश रहेंगे आपकी प्रेगनेंसी के पॉजिटिव आने के चांसेस उतने ज़्यादा बढ़ जाएंगे। जो ज़रूरी टिप्स होती हैं प्रेग्नेंट होने के लिए, आप उन्हें हंड्रेड परसेंट फॉलो करके रखिए, सारी सावधानियाँ रखिए, उसके बाद आप छोड़ दीजिए सब कुछ। स्ट्रेस लेके कि मैं प्रेग्नेंट हो पाऊँगी या नहीं, इससे तो आप कभी भी प्रेग्नेंट नहीं हो सकते हैं। तो इसलिए मेरी यही सलाह है कि प्रेगनेंसी चाहे आप प्लान कर रहे हैं या फिर आप प्रेग्नेंट हैं, कभी भी स्ट्रेस मत लीजिए। स्ट्रेस बहुत ख़राब चीज़ होती है दोनों ही केसेस में। ये औरत को या तो प्रेग्नेंट नहीं होती होने देती, या फिर अगर वो प्रेग्नेंट है तो उनकी अनमेच्योर डिलीवरी हो जाती है, या फिर वो अनबॉर्न बेबी की डेथ हो जाती है। तो ये खास सलाह थी, वो पांच ज़रूरी बातें थी जो कि आपको अपने इम्प्लांटेशन फेज़ के दौरान ध्यान रखनी चाहिए, ताकि अगर आप ये गलतियां ना करें तो आपका इम्प्लांटेशन जो है वो हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल होगा। लेकिन अगर आप ये गलतियां करते हैं तो उसके सक्सेस होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। तो वीडियो कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपकी कोई और भी परेशानी है, कुछ और भी आप पूछना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, बेझिझक आपको उसका रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। तो चलिए मिलते हैं हमारे नए वीडियो में किसी नई और बेहद खास जानकारी के साथ। तब तक के लिए bye bye, see you soon, stay happy and stay healthy. और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। Thank you so much.